हेलो फ्रेंड्स विल्कम टू माई किचन फ्रेंड्स आज हम सेयर करने जा रहे हैं राजस्थान की एक बहुत ही पारंपरिक राबडी ये राबडी खाने में जितनी स्वादिश्ट होती है उतने ही आपको सरीर में ठंड़क परदान करने वाली होती है इसे हम बहुत ही पारंपरिक तरीके से बनाएंगे लेकिन सबसे पहले मेरी आप से एक रिक्वेस्ट है कि प्रीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया कीजिए इसे के साथ में अगर आपको हमारा वीडियो प मेरे पास में नवरातरा का एक कलेस्पड़ा था तो मैंने इसी को ले लिया क्योंकि इसमें बनाने से हमारे राबड़ी बहुत ही ठंड़क परदान करती है और हमारे राबड़ी के अंदर मिट्टी की एक सोंदी-सोंदी सी खुस भुआती है जिससे हमारे राबड़ी का स् फ्रेंड्स आपको यहाँ पर दही और आटे का रेसियों का बिल्कुल ध्यान रखना है अगर आपने इसी तरह के से मनाई तो आपकी राबडी बिल्कुल पर्फेक्ट बनेगी देखिए हमने यहाँ पर बन फोर्थ कप गेहूं का छना हुआ आटा ले लिया यहाँ पर हमने गेहूं का आटा लिया है अगर आप चाहो तो यहाँ पर बाजरे का आटा भी ले सकते हूँ लेकिन कई लोगों को पॉस्ट्रिबेशन की सिकायत होती है सरदियों में बाजरी की राबडी और गर्मियों में गेहूं की आटे की राबडी बनाना पसंद करते हैं तो आपको जो भी आटा पसंद हो गेहूं का या बाजरे का वो आप एड़ कर सकते हो तो हमने याँ पर एक चोथाई कप गेहूं का आटा ले लिया, इसके अंदर हम आदा कप दही का डाल देंगे, एक बार मैं फिर से आपको रेशियो बताती हूं कि हमने एक चोथाई कप आटा और आदा कप दही का लिया है, इस रेशियो का आपको बिल्कुल ध्यान रखना है मतलब कि आपको आटे का दुगना दही लेना है ये राबड़ी हम घर में पास मेंबर्स के लिए रेड़ी कर रहे हैं आप देख लीजेगा आपके घर में जितने मेंबर्स हो उसके कोर्डिंग आप ले सकते हैं और आपके पास में दही अविलेबल नहीं हो तो आप चास भी इसके अंदर डाल सकते हैं इसके बाद में हम एक हाथ से इस मटकी को पकड़के दूसरे हाथ से इसको अच्छी तरह से मतलेंगे यहाँ पर हम बिल्कुल ट्रेडिशनल तरीका बता रहे हैं आप चाहें तो इसे चमट से भी कर सकते हैं लेकिन राजस्तानी रापड़ी बनाने का सबसे बेस तरीका यही है जैसा कि हमने बताए कि हम आपको बिल्कुल ट्रेडिशनल तरीके से दिखा रहे हैं इसको देखिए हमारा बेटर यहाँ पर रेडी हो चुका है इसे हमने कम से कम पांस मिनिट तक हातों से घोट घोट के एकदम चिकना कर लिया है इसके बाद हम इसमें एक कप पानी का डाल कर इसको हातों से एक बार फिर से अच्छी तरह से घोट लेंगी इस तरह से हमारा राबडी का गोल बिल्कुल बनाने के लिए त्यार हो चुका है अगर आप instant रावड़ी बना रहे हैं तो आपका घोल रावड़ी बनाने के लिए त्यार हो चुका है लेकिन हम बिल्कुल परमपरिक तरीकी से बना रहे हैं तो इस घोल को हम सुबर से लेकर शाम तक दूप के अंदर रख देंगे हम राजस्तानी बासे में बोलते हैं कि खाटा उठाना तो खाटा हमारा शाम तक बनाने के लिए त्यार हो जाएगा देखिए हमारा रावड़ी बनाने के लिए यहाँ पर घोल बिल्कुल रेड़ी हो चुका है लेकिन एक बार हम इसे चम्मस से अच्छे तरीकी से मिला लेते हैं उसके बार हम चलते हैं गेज की तरफ गेज के ऊपर हमने हाई फ्लेम पर दो कप पानी का उबलने के लिए चड़ा दिया है इसे हम डगकर लगा देंगे ताकि हमारा पानी पटापट से उबल जाए देखिए यहाँ पर हमारे पानी के अंदर अच्छे तरीके से उबाला चुका है पानी के अंदर उबालाते ही हम इसमें गोल जो हमने त्यार किया है वो डाल देंगे लेकिन डालते ही हमें चम्मच से इसको लगातार चलाते रहना है और हमें अपनी चम्मच पतिले के तरे तक लेगी जानी है ताकि हमारी राबड़ी निच्चे तले के अंदर लगे नहीं राबड़ी के अंदर उबालाने तक हमें इसे चम्मच तक ही लाते रहना है फ्रेंड्स यहाँ पर हम जो स्टेप करेंगे आपको उनका बिल्कुल केरफरी ध्यान रखना है नहीं तो आपकी राबडी बिल्कुल बढ़ियानी बनेगी और वो फट पी सकती है एक बार फिर से हम आपको रेशियो बताते हैं ताकि आपको बनाने में आसानी हूँ हमने आटे का दुगना दही लिया है और दो कप हमने पानी का उबनने के लिए चड़ाया है राबडी को अच्छे तरीकी से उबनने के बाद में हम इसमें एक चमस नमक कर डाल देंगे और उसे अच्छे तरीकी से मिला लेंगे कि राबडी के इंदर उबाले आने के बाद में हम इस राबड़ी को पांस मिनिट तक लौ конт पर पकाले कई लोह को राबड़ी मिट्ऴी पसंद होती है अगर आपको पसंद हो तो आप मिठा डाल सकते हैं अपनी पसंद के बाद में त्यार हो चुक है अगर आपको गरम राबरी पसंद अ है तो हम इसे कल सुब устрой को सबसे के गेसर हो कि पर आए को कि असब जये कि हम आगे का प्रॉसर के बताते हैं आपने हमने हमारी राबरी को रिडी होने के बाद में उसी मटकी के अंदर डाल के रख दिया था ताकि उसका सौंदापन और सुवाद और बढ़ जाए इसे हम विश्कर से अच्छी तरी के से मिला लेंगे इसके बाद हम इसमें चाच भी मिलाएंगे आप चाहो तो इस राबड़ी को बिना चाच मिलाए हुई भी पी सकते हो लेकिन चाच मिलाने से इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा इस राबड़ी के अंदर हम दो कप चाच का डाल देंगे और उसे अच्छी तरे किसे मिला लेंगे इसके बाद हम इस राबड़ी को चान लेंगे वैसे तो हम बहुत कोशिस करते हैं कि इस लम्स नहीं पड़े, फिरभी अगर थोड़ी हो तरह जाते हैं, तो छानने से लम्स अलग हो जाएंगे और छानने के बाद में राबड़ी थोड़ी करीमी Kरीमी से भी हो जाएगी। कि इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा सिखा हुआ जीरे का पाउडर भी डाल देए फ्रेंड्स इस राबड़ी के अंदर में इंग्रेंडियंट शिरफ आठा और दई हैं बाकि जो भी चीजें हम इसमें एड़ करते हैं वह बिल्कुल ओप्सनल है आप चाहो तो इसे मिलाओ य क्योंकि थोड़ा सा चीरा पाउडर डालने से आप सबको पता ही है कि हमारे पेट में ठंड़क देता है और हमारी राबड़ी का स्वाद भी बढ़ जाता है इसे हम सर्व कर लेते हैं लेकिन मान के चलिए कि इस राबड़ी को बनाने के लिए हमें सिरफ दो ही चीज़े होत प्याज डालने से हमारी राबड़ी का टेश्ट बढ़ जाएगा और प्याज से हमें लू और गर्मी नहीं लगती अब हम इसको सर्व कर लेते हैं तो फ्रेंड्स डेफिनेटली इस राबड़ी को देखके आगया होगा ना मुह में पानी आप भी बनाएए खाएए और इंजोई कीजिए जब भी आप दोपर में गर्मियों में काम करके धख जाते हैं तो ये राबड़ी पीकर आपको कुलर की ठंड़-ठंडी हमें में सो सब्सक्राइब और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में सेयर कीजिएगा मिलते हैं एक नेटिस्पी के साथ में थैंक्स फूर वाचिंग स्वस्त रहिए मस्त रहिए